सभी को नमस्ते। मैं कुसुम पुरोहित। आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्षितिज पद्यखंड का पाठ छः, यह दंतुरित मुस्कान, जिसके कवि हैं नागार्जुन। नागार्जुन का जन्म बिहार के दरभंगा ज़िले की सतलखा गाँव में सन 1911 में हुआ। उनका मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र था। घुमक्कड़ी और अक्खड़ स्वभाव के धनी नागार्जुन ने अनेक बार संपूर्ण भारत की यात्रा की। सन उन्नीस सौ अठानवे में इनका देहांत हो गया। इनकी मुख्य कृतियाँ हैं युगधारा, सतरंगी पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था, पुरानी जूतियों का कोरस, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा। उनका संपूर्ण कृतित्व नागार्जुन रचनावली के सात खंडों में प्रकाशित है। साहित्यिक योगदान के लिए उन्हें अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। यह दंतुरित मुस्कान कविता में छोटे बच्चे की मनोहारी मुस्कान देख करके कवि के मन में जो भाव उमड़ते हैं, उन्हें कविता में अनेक बिंबों के माध्यम से प्रकट किया गया है। कवि का मानना है कि सुंदरता में ही जीवन का संदेश है। सुंदरता की व्याप्ति ऐसी है कि कठोर से कठोर मन भी पिघल जाए। इस दंतुरित मुस्कान की मोहकता तब और बढ़ जाती है जब उसके साथ नज़रों का बागपन भी जुड़ जाता है। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। धूली धूसर तुम्हारे ये गात, छोड़कर तालाब मेरी झोंपड़ी में खिल रहे जलजात। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पाषाण। दंतुरित यानी छोटे बच्चों के छोटे छोटे नए नए दांतों से युक्त, जो बच्चों के नए नए दांत निकलते हैं। धूली धूसर यानी धूल मिट्टी से सना हुआ, गात यानी शरीर, जलजात यानी कमल का फूल, पाषाण यानी पत्थर। अब कवि इसमें कह रहा है कि अपने पुत्र को, अपने शिशु पुत्र को संबोधित करते हुए कहते हैं कि छोटे छोटे दांतों से सुशोभित तुम्हारा ये जो मुखड़ा है, तुम्हारी ये निश्चल मुस्कान इतनी मनमोहक और सुंदर है कि वह निर्जीव व्यक्ति में भी प्राण फूंक देती है। वे इतने भावुक हो उठते हैं कि कहते हैं कि धूल मिट्टी से सना हुआ जो कोमल शरीर है वो ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे कोई कमल का फूल हो। और वे अचानक ऐसे कह उठते हैं कि ऐसे लगता है कि वह कमल का फूल तालाब छोड़ करके मानो उनकी झोंपड़ी के रूप में, उनके पुत्र के रूप में खिल रहा है। फिर कहते हैं कि कोमल स्पर्श को पाकर मानो पत्थर पिघल कर पिघल करके जल बन गया होगा। कवि कहना चाहते हैं कि तुम्हारे सुंदर मुख को देख करके और कोमल स्पर्श को पाकर भला कौन सा पत्थर हृदय मनुष्य है जिसका दिल नहीं पिघलेगा, अर्थात जो पत्थर कठोर जिसका हृदय है वह भी कोमल हृदय हो जाता है। कवि का मन बाँस और बबूल की भांति नीरस और शुष्क शुष्क हो गया था। अब अपने शिशु के कोमल स्पर्श पाकर के कवि कहता है कि परस पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पाषाण, कि तुम्हारा कोमल स्पर्श जो है वो पाकर के इस तरह से लगता है जैसे कि शेफालिका के फूल हो, छू गया तुमसे ही कि झड़ने लग पड़े शेफालिका के फूल, बाँस था कि बबूल, कि बाँस और बबूल की तरह नीरस और कठोर मेरा हृदय था और तुम्हारा स्पर्श पाकर के वह पाषाण हृदय भी शेफालिका के फूलों की भांति झड़ने लगा है। शेफालिका के फूल जो रात रानी, जो नाइट ब्यूटीज जिसे आप कहते हैं, उस उनकी भांति झड़ने लगा है और उनके हृदय में वात्सल्य रस की धारा बह निकली। अनायास ही वो अपने पुत्र से कहते हैं कि तुमने आज से पहले मुझे नहीं देखा, इसीलिए शायद तुम मुझे पहचान नहीं पाए हो, लेकिन इस प्रकार देखते रहने से तुम थक गए होगे। तुम मुझे पहचान नहीं, तुम पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे, अनिमेष थक गए हो। कि तुम लगातार मुझे इस तरह से एकटक देखते जा रहे हो तो उससे तुम थक गए होगे। और कवि लगातार अपने पुत्र को देखे जा रहे हैं और उसकी थकान बचाने के लिए वे अपनी आँखों को फेर लेते हैं और कहते हैं कि अगर मैं अपनी आँखें, आँख लूँ मैं फेर, कि मैं अपनी आँखों को फेर लूँगा तो शायद तुम भी अपनी आँखों को फेर लोगे, घुमा लोगे और एकटक देखने वाले श्रम से बच जाओगे। क्या हुआ यदि हो सके परिचित न पहली बार, यदि तुम्हारी माँ न माध्यम बनी होती आज, मैं न सकता देख न पाता जान तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान। अब आगे इसमें कवि संबोधित करते हुए कहते हैं कि अगर बेटे पहली बार तुम मुझे पह, ना पहचान सके तो कोई बात नहीं, मैं भी तुम्हारे सामने पहली बार आया हूँ, बोला तुम मुझे किस प्रकार से पहचानोगे? अगर तुम्हारी माँ नहीं होती तो आज तुम्हें मैं देख भी नहीं पाता और मैं घर पर नहीं रहा था, तुम मुझे अतिथि की तरह समझ रहे हो, तुम मेरा परिचय पाना चाहते हो परंतु तुम नहीं जान पा रहे हो। तुम भी धन्य हो और तुम्हारी माँ भी धन्य है जिन्होंने तुम्हें जन्म दिया और अब तुम्हारी और तुम्हारी देखभाल की, और मैं ही गैर जैसा था, दूसरे अन्य व्यक्ति की तरह था जो कि इधर उधर भटक रहा था। तुम्हारे साथ तुम्हारी माँ का जो स्नेह है वो सदैव ही बना रहा है। चिर प्रवासी मैं इतर मैं अन्य के चिर प्रवासी है ना, मैं इधर उधर दूर घूमता रहा, इधर उधर रहा, इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या संपर्क रहा कि मैं तो एक अतिथि की तरह हूँ और तुम्हारा मुझसे क्या संपर्क रहा। उंगलियां माँ की कराती रही हैं मधुपर्क, देखते तुम इधर कनखी मार, और होती जबकि आंखें चार, तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी छविमान। अब वो कह रहे हैं कि तुम्हारी माँ का स्नेह संपर्क सदा ही तुम्हारे साथ बना रहा है, उन्होंने अपने हाथों से तुम्हें सदा खिलाया और पिलाया है, जिस प्रकार से, और वो जो तुमने जो उनके हाथों का जो रस लिया है वो किस तरह से एक मधुपर्क के समान है। कवि अपने पुत्र से कहते हैं कि मेरी तरफ देखते देखते जब तुम्हारी दोनों निगाहें मिल जाती हैं तब तुम मुस्कुरा देते हो और तुम्हारे छोटे छोटे नए दांत वे बरबस ही मुझे आकर्षित कर लेते हैं तुम्हारी ओर, और तुम्हारी वह मुस्कान मुझे इतनी सुंदर लगती है कि मैं उस दिव्य शोभा का वर्णन ही नहीं कर सकता हूँ। अब कवि भावावेग में अपने हृदय को खोल करके रख देते हैं कि शिशु के प्रति पिता के कर्तव्य और दायित्व का यथोचित पालन न कर पाने का दुख उन्हें विह्वल कर देता है। अतः वे अपने आप को केवल एक अतिथि जैसा ही उल्लेख करते हैं और इतर और अन्य कहकर के अपने मन का क्षोभ व्यक्त करते हैं।
खड़ी बोली में अपने भावों का मनोभाव सजीव वर्णन किया है। और उंगलियाँ माँ की कराती रही हैं मधुपर्क, इसमें वात्सल्य, कर्तव्य बोध, गरिमा की अभिव्यक्ति है। कनखी मार देखना और आँखें चार होना आदि मुहावरों का प्रयोग हुआ है। कविता का भावार्थ यह है कि कवि छोटे बच्चे को देख करके कहते हैं कि तुम्हारे ये नए नए उग आए दांतों से युक्त मुस्कान इतनी मनमोहक और जीवनदायिनी है कि यह किसी मृत शरीर में भी जान डाल देगी। अर्थात मृतक समान भावहीन, उदास, निराश व्यक्ति भी तुम्हारी इस मुस्कान को देख ले तो वह भी प्रसन्नता और आनंद से खिल उठे। धूल मिट्टी से सने तुम्हारे यह अंग प्रत्यंग देखकर ऐसे लगता है मानो कमल के फूल अपना मूल स्थान तालाब छोड़ करके मेरी झोपड़ी में खिल रहे हैं और तुम्हारा स्पर्श पाकर तुम्हारा ही प्राण जो कठोर पत्थर के समान था वो पिघल कर जल के समान बन गया हो। आशय यह है कि तुम इतने कोमल हो कि धूल धूसरित तुम्हें गोद में लेने पर पाषाण हृदय व्यक्ति भी द्रवित होकर कोमल हृदय बन जाता है। मैं खोखले बाँस की तरह भाव शून्य और बबूल के कांटे की तरह बुरे स्वभाव वाला अथवा दूसरे को पीड़ा पहुँचाने वाला हूँ, किंतु तुम्हारा स्पर्श करते ही मैं शेफालिका की लता की भांति फूल बरसाने वाला अर्थात कोमल एवं सुंदर भावों से युक्त हो गया हूँ और मेरे मुख से प्रसन्नता और आनंद के फूल झड़ने लगे हैं। कवि फिर बच्चे से यही प्रश्न करता है कि तुम मुझे पहचान नहीं पाए, इसलिए लगातार बिना पलक झपकाए मेरी ओर एक टक दृष्टि से देख रहे हो। यदि तुम मेरे पास अथवा बबूल जैसे व्यक्तित्व को पहचान जाते तो यूँ मुझे एक टक दृष्टि से नहीं देखते। तुम्हारा यह भोलापन और संभव ही तो है कि व्यक्ति को पाषाण से पिघलाकर मोम बना देता है। कवि बच्चे से कहता है कि तुम लगातार मेरी ओर देख करके थक गए हो, लो मैं ही अपनी दृष्टि को दूसरी ओर किए लेता हूँ। यदि मैं और तुम पहली बार बार में परिचित नहीं हो सके तो कोई बात नहीं। यदि तुम्हारी माँ ने तुम्हारा पहला परिचय मुझसे न कराया होता, अर्थात तुम्हारी माँ ने तुम्हें जन्म देकर संसार में संसार में जन्म न दिया होता तुम्हारी माँ ने, तो हमारा और तुम्हारा यह प्रथम परिचय न हुआ होता। न मैं तुम्हें देख पाता, न ही जान पाता और न ही तुम्हारे नए नए उगाए दांतों की मुस्कान मुझे दिखाई देती। आगे कवि कहते हैं कि तुम और तुम्हारी माँ दोनों ही धन्य हैं। मैं तो हमेशा से ही यहाँ वहाँ घूमता रहा हूँ और चिरकाल तक घर से दूर प्रदेश में रहा हूँ, इस कारण इतर पराया हो गया हूँ। अर्थात तुम माँ बेटों से अलग रहकर मैं अन्य व्यक्ति सा हो गया हूँ। मैं तो यहाँ अतिथि के समान यदा कदा अति अल्प समय के लिए यानी थोड़े से समय के लिए आता रहा हूँ, इसीलिए इस अतिथि से तुम्हारा संपर्क भी कमी है। अपनी माँ की उंगलियों को तुमने अपने मुँह में डालकर जिस समय चूसा, उस समय जो मधुपर्क और पंचामृत जैसा आनंद और स्वाद प्राप्त किया, निसंदेह वे अंगुलियाँ तुम्हें बहुत अधिक प्रिय होंगी, क्योंकि उसमें माँ का वात्सल्य छिपा हुआ है। आज तुम और जब मुझे अपनी कनखियों के से देखते हो, अपनी तिरछी नज़रों से देखते हो, तो मेरी और तुम्हारी आंखें जब चार होती है, यानी आंखें जब मिलती हैं, तब तुम्हारे नए नए उगाए दांतों की मुस्कान, जो मुस्कान वाली जो छवि है, तुम्हारा जो सौंदर्य है, वो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही आकर्षक करता है। अब बालक के प्रति असीम प्रेम का बड़ा ही सुंदर चित्रण हुआ है। भाषा इसमें संस्कृतनिष्ठ शब्दावली से युक्त और सरल प्रवाहपूर्ण और खड़ी बोली है। वात्सल्य रस है इसमें और उपमा और अनुप्रास अलंकारों का प्रयोग हुआ है और मुक्तक छंद है। धन्यवाद।